कि अग्षाइब करें दोस्तों आज के नए टॉपिक में हम लोग जो बेसिक इंजेनरिंग इंस्टुमेंट का मैंने पिछले वीडियो में पेंसिल के बारे में अधाया था आज मैं ड्राइंग बोड के बारे में डिसक्स करना जा रहा हूं और उसके आगे मैं डिसक्स करूं होंगा आपका ड्राइंग बोड पहले उसके बाद है कि एसक्वाइब तो दोस्तों ड्राइंग बोड और कुछ नहीं बस समलों जो ड्राइंग सीट के लिए जिस डिवाइस का यूज करते हैं वह ड्राइंग बोड के नाम से जाना रहता है उसका कुछ आये सदिफाइड एक मेजरमेंट होता है उसको हम लोग जान लेंगे वहां से औपजेटिक प्रेशन पगड़ाएंगे और दूसरी चीज की ड्राइंग बोड का क्या क्या पार्स होते हैं वह जानेंगे और वो क्यों यूज किया जाता है ज़्यादतर उसमें और क्या दिवाइस किया जाता ह है उसके सारे पर्स क्या होता है यह लोग तो उसके पकड़ लिए जयाएंगे तो वह लोग ऑपड्राईंग पर सबसे पहले यह जो वाईट बोर्ड दिख रहा है आप लोगो इसी वाईट就到 क fluff करें ड्राइंग दसमें ये पार्ट को हम लोग कहेंगे वर्किंग कि दुर है कि से यहाँ आरट करल हो लग करतें कुछ बनाने का काम करते हैं। और working surface के चारों तरफ यह जो हैं का बोडर चढ़ा हुआ है इस पार्ट को हम लोग कहेंगे इबोनी कि लिए अधिक करतों यह जहां पर हुआ है कर रहे हैं यह जो चारों तरफ ओर चढ़ा हुआ है और इसके पीछे का साइड इमेजिन किया जाएं तो यहां पे पीछे के साइड में डूब बैटन का यूज किया जाता है दो बैटन यह बैटन इस वाइट बोर्ड के स्ट्रीप को सपोर्ट करने के लिए होता है होता है इमेजन कीजिए कि यह स्ट्रीप तीन स्ट्रीप मिलके के तिन पट्रं को मिला करके बनाइगा है यह क्या है बेटन बैटन का क्या है है तो तीन उप स्ट्रेप को यान सिर्फेस करेगा वोँ जोड़ने के लिए कि हम लोग बैटन का यूज़ करेंगे ताकि यह सपोर्टिव हो और इसके बाद यह किनारे जो बोडर यूज़ किया गया है यह वर्किंग सर्फेस आपको देगे कि कि लिए अब यह वाइट बोर्ड अब ड्राइंग दोड के रूप में अगर कन्वर्क ही आएं होता क्या है कि ड्राइंग बोर्ड में यह ब्लैक कलर की करफिड़ी रहे हैं यह ऐले पले प्रकिंग ब्लैक कलर medida की प्रकिंग सब्सक्रेफ जैसे कि पहले वाले ब्लैक बोर्ट जो देखते थे उसके उपर से उसको कवर करने के लिए से हम लोग उसको लगाते थे उसको यह कहा जाता है और उसके पीछे जो पटियों को जोड़ने के लिए जो एक अलग से जो यूज करते थे तो उसको कहेंगे इवोनी एड इवोनी एड इवी ओ एन वाई है ठीक है दोस्तों अब यह ड्राइंग बोर्ट जो होता है इसमें मेली काम होता है इसमें ड्राइंग करने के लिए जैसे कि कुछ इंजिनियर अपने मोडल को बनाना चाहते हैं तो ड्राइंग बोर्ड ड्राइंग सीट के जरिये तो ड्राइंग सीट यहां पर यूज किया जाएगा ड्राइंग सीट ऐसे चिपका दिया जाता है और चारों कोनों पर कुछ क्लिप या हम लोग पिन यूज कर सकते हैं क्लिप यूज करके हम ल कि इसका पिच्चर कि इसके अगर बैक साइड का पिच्चर पर जाए तो यह यह हो जाएगा इवोनी यह यह कहलाएगा इवोनी यह और यह आपका जो बैटल लगा होगा दो बैटल पे के सपोर्ट से स्ट्रिप्स जूले होंगे यही स्ट्रिप्स पीछे जाकर यह आपकर पाट टॉक लेवल का पाट देगा जो हमारा वर्किंग सेफेस होगा हम लोग यहां स्कूर्व से सपोर्टिव बनाते हैं इस बैटन को और इसका नाम क्या हो जाएगा बैटन और यह सारे क्या है स्ट्रिप्स जैनली ड्राइंग बोर्ड जिस लकडी का बना होता है वो लकडी होता है जैतून जैतुन लकड़ी या ओक या जैतुन की लकड़ी की होती है जो हलकी होती है और जिसको जीतना ज्यादा चिकना किया जा सकता है उससे हम लोग बनाते हैं ड्राइंग बोर्ड ठीक है अगर ड्राइंग बोर्ड की कुछ मेजर्मेंट जो आईस सटिफाइड है आईस 444 1989 से सटिफाइड है वो मेजर्मेंट है दी जी ओ डी वन डी टू डी थ्री डी जी ओ में है आपका सारा एम एम में हम लेंगे क्योंकि इंजिनरिंग का जो स्केल होता है एम एम की जनरली लिया जाता है डी जी ओ में आता है आपका 1500 1025 यह LB एच के फॉर्म में ठीक है L B और इसका विर्ट जो मोटा पर होगा वो आपका एच कर लाएगा तो 1500 1025 एंडी वन इस 1000 को यहां पर रख दिया जाए और फिर आएगा 700 25 फिर इस 700 को यहां रख दिजे फिर यहां पर आएगा 500 25 फिर यहां पर 500 को रख दिया जाए और लास्ट मेजरमेंट आता है 350 एच इकोल टू 25 यही आइस यानि की इंडियन स्टेंडर्ड थे यह मेजर्ड है इंडियनटि स्टेंडर्ड्डर्ड शोरी यह इंडियर्में इव अब ऑज़ा है को मेजर्डर्ड शौ्यर पर आ जैसर खेर के बन सकते हैं वहां पर राटकाशन स्टेंडर्ड का क्या मेजर्मेंट थिस्टा क्रेक्ड से आपके बहुत सारे question attempt किये जा सकते हैं और common से इसकी बात है कि अगर drawing board है तो संतल होगा उसका प्रिष्टेश हेत्रफल rectangular हो सकता है square rope में भी हो सकता है तो वह आपका common view रहेगा वहाँ से आपको बना सकते हैं question इवनी एज का color होता है black यह याद रखेगा जो भी drawing board आते हैं उसका इवनी एज ब्लैक कलर का होता है और दूसरी चीज कि हम लोग drawing board पर अगर हम लोग 36 रेखा यानि कि horizontal line अगर खीचना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग इसपलों नेक्स बीडियो में देखें कि एक बीडियो नहीं हम इसी वीडियो में डिल करेंगे जांद्मिए जहां होता है लग एस सकते हैं अगर वर्टिकल लाइन को खीचना है उसके लिए हम लोग सेट एसकोयर यूज करेंगे ठीक है दोस्तों यह स्क्वाइर हर जेंटल लाइन के लिए और सेट इसक्वाइर हम लोग वर्टिकल लाइन के लिए झाल के लिए normal हे लाइन के लाइन के लिए भूल्चि लुए अब धिव नेक्संट इंट्रूमेंट हम लोग विश्कश करने जा रहे हैं पहले लोग इसके दिश्कास की र्वड़् जो मेजर्मेंट काफी इंपोर्टेंट इसका पॉर्स इंपोर्टेंट यही दो चीजिश से बन सकता है या यह सकते हैं प्रजेट आप लोगों क it is used to draw horizontal line और यह जब भी horizontal line खिचने लिए यूज कि जाए जब मेख अगर इसके हम लोग vertical line खिचना चाहते है तो इसका support लिया जाएगा लेकिन अगर हम लोग vertical line खिचना चाहरे है we have to draw a vertical line using this instrument we use another instrument name as its name is set square set square set square generally is form we have to draw one from every circle set square to set square wrangle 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 here only we it it we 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 कि यह प्लेड का तो यह जो कि होगा को a Couple के ब्राबर होगा यानि के अगर और हम लोھ सब्सक्राइब करें दिसक्स करें रहे हैं कि एक श्टेंग के तोर फेज्ट युद्स कर दाने सागवान सबसे ज्यादा मजबूत होता है इसलिए इसका बनाया जाता है अगर और अगर मजबूती का देखा जाए तो मजबूत के हिसाब से सागवान की लकड़ी महतोपूर होती है that's why we use सागवान कोड़ for making the T-square instrument कि इसको आप इसको आप इसको आप इसका दो होता है हैंड एन ब्लेड ब्लेड की लंबाई बोड की लंबाई की बराबर होती है और यह सबसे ज़्यादा परियोग सेट स्क्वाइर के साथ होना अवश्यक होता है नहीं तो इसका कोई यूज केवल होरियंटल लाइन के लिए हो पाएगा वर्टिकल लाइन के लिए नहीं हो पाएगा अब इसका मेजर्मेंट पर आते हैं मेजर्मेंट जो सर्टिफाइड मेजर्मेंट है वो हम लोग का टी स्क्वाइर के लिए है फर्स्ट, सकेंड, थर्ड, फोर्थ टी जीरो, टी बन, टी टू और टी थ्री सबसे पहले हैं 1500 प्लस माइनस 10 फिर है 1000 प्लस माइनस 10 फिर है 700 प्लस माइनस 10 और फिर है 500 प्लस माइनस 10 यह सारे mm में स्केलिंग होंगे इसका वालब जो भी हमारा टी स्क्वाइर का लेंक्थ होगा 1500, 1700, 1700, 500 1500 अपर लेवल है तो जीरो यानि कि टी जीरो स्टेंडर्ड, टी बन स्टेंडर्ड, टी टू स्टेंडर्ड और टी थ्री स्टेंडर्ड का यह इंस्ट्रूमेंट आते हैं जैसा आपका बोल रहेगा उस हिसाब से आपका टी स्क्वाइर यह पर्चेश करना पड़ता है उसी को यूज करना पड़ता है यह थे मेजर्मेंट टी जीरो टी बन टी टू स्टेंडर्ड इसके बाद का नेक्स्ट इंट्रूमेंट है आपका कमपास कमपास आप लोग क्लासिक से यूज कर रहे होंगे कमपास का स्ट्रूक्चर अगर हम लोग देखें कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि आगर कि यह यह दो हैं अगर कि इसमें कि एक निदेट पार्ट करेंगे होता है जिसने डोन तरफ निदिल होता है यह सकेंड टाइब दो तरह के कमपास होते हैं एक बड़ी एक बड़ी कमपास और एक छोटी कमपास ऐसा नहीं है कि यह वन एंड हाफ पेंसे लगाने के लिए अलग है और यह निदिर वाला अलगा है दोनों को सेम हम बोल सकते हैं लेकिन अगर हम लोग साइस की उपर बात करें तो बड़ी कमप सब्सक्राइब सर्कॉश्ट एक बड़ी दिंग अगरी अगर मिर्स होगा होगा अवाज छोड़ी ऐसनी के लिए और लेकर अधिक है बड़ी कमपास का यूज़ करेंगे और जिस से का रेडियस 25 mm से लेकर 50 mm के बीच वह अगर है उसको हमलब छोटी कमपास से यूज़ करके बनाएंगे बस यही है डिफ्रेंस बड़ी और छोटी कमपास में इसके अलावा और कुछ इसमें नहीं है बस यह मेजरमेंट आपको याद करना है बड़ी कमपास का यूज़ 50 mm से अधिक रेडियस को खितनी के लिए यूज़ किया जाता है चोटी कमपास का यूज़ वह आता है यान कि यह क्लास आपके लिए बहुत ही फ्रूटफूल होगा अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखें कि और भी इंस्ट्रूमेंट सो थैंक यू